मैदान का शायद ही ऐसा कोई कोना बचा हो जहां उसने शौट ना मारा हो जब वो क्रीज पर आता था तो पूरा मैदान तालियों से गूंज उठता था वो घूम घूम कर शौट लागाता और पॉल सीधा बॉंडरी लाइन के पार जा गिरती थी सर्विश रेस्ट वंडे क्रिकेटर प्लेयर अफ दा येर वंडे इतिहास का सबसे तेश शतक जणने वाला सौ से भी जादा स्ट्राइक से रन बनाने वाला इंटरनेशनल क्रिकेट की खलबली ए भी डिविलियर्स ने क्रिकेट जगत को अलविदा कह दिया ये खबर हर फैंस के लिए निराश करने वाली है क्योंकि डिविलियर्स की बैटिंग का हर कोई देवाना था उसका एक अलग ही स्टाइल था डिविलियर्स के सन्यास लेने की खबर जबाई तो आप चौक गए होगे आखिर क्या थी वजा क्यों किया ऐसा किसके लिये लिया ये सन्यास किसके लिये लिया ये दिल तोडने वाला फैसला बता दे कि सन्यास की वजा का खुलासा डिविलियर्स ने खुद एक वीडियो जारी करके किया है आए सुनते हैं डिविलियर्स ने क्या कहा Hi, this is the Tux Cricket Club at the High Performance Center in Pretoria where 14 seasons ago I arrived as a nervous youngster when I was first called into the Proteus squad Today at the same place, I want to let you know that I've decided to retire from all international cricket with immediate effect Cricket fans around South Africa and around the world Thank you very much for your kindness, your generosity and today for your understanding Can't De Villiers ने भले ही cricket से सन्यास ले लिया लेकिन वे अपने बेजोर और आकरामक बल्लेबाजी के लिए हमेशा याद किया जाएंगे हमारे चैनल की अपटेक न्यूज को सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो को लाइक करें शेर करें और कमेंट करें